हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पानी पूरी की रेसिपी, जो बहुत से लोगों का फेवरेट होता है, जो मार्केट में खाना अभी रिस्की है, इसलिए मैं आपको मार्केट जैसी पानी पूरी की रेसिपी घर पर आसान तरीके से बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए सफ़ेद मटर। सफ़ेद मटर को हम पानी में भिगो देंगे और सात से आठ घंटे के लिए इसे हमें भीगने के लिए छोड़ देंगे। आठ घंटे बाद मटर फूल गई है। अब हम इसे कुकर में डालेंगे और एक कप मटर में तीन कप पानी और स्वादानुसार थोड़ा सा नमक डाल के इसे हम प्रेशर कुकर में पकाएँगे। जब तक मटर पक रही है, हम पानी पूरी का डो तैयार कर लेते हैं। पानी पूरी की डो के लिए हमें लेंगे सूजी, आटा और मैदा। इसमें हम डालेंगे नमक, इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएँगे और इसका सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। डो सॉफ्ट होना चाहिए, डो टाइट नहीं लगाएँगे क्योंकि सूजी हमने इसमें डाला है, सूजी पानी को पीता है, आपको पता है, इसलिए डो सॉफ्ट लगाइएगा। इस डो को अच्छे से हम नीट कर लेंगे। ये देखिए, डो को इस तरह से नीट करेंगे अच्छे से। डो को सॉफ्ट ही लगाइएगा, टाइट नहीं होना चाहिए, ये याद रखिएगा दोस्तों। नहीं तो सूजी की वजह से अगर हम टाइट डो लगाएँगे तो डो हमारा और ही टाइट हो जाएगा। ये देखिए, डो इतना सॉफ्ट होना चाहिए। ये देखिए, अब हम इसे कवर करके एक गीले कपड़े से कवर करेंगे और कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हम पानी पूरी का पानी तैयार करेंगे। पानी पूरी का पानी बनाने के लिए हम लेंगे कच्चा आम, हरी मिर्च, अदरक, पिसा हुआ धनिया, पिसा हुआ पुदीना, नमक, लाल मिर्च पाउडर और हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्सर ग्राइंडर में मिक्स पीस लेंगे। इसका एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे और इसे हम एक बाउल में शिफ्ट कर रहे हैं। ये देखिए, पेस्ट रेडी हो गया है। अब हम इसमें थोड़े मसाले डालेंगे, लाल मिर्च, काली मिर्च पाउडर, काला नमक, जीरा पाउडर, नींबू का रस और थोड़ा सा हींग। इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम चार से पाँच कप पानी मिलाएंगे।
पानी मिला के इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी बूंदी। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डाल दीजिए, नहीं तो नहीं। थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया और इसे मिक्स करके हम साइड में रख देंगे। ये पानी पूरी का पानी रेडी हो गया है। अब हम मटर को जो उबाला हुआ है इसे देख लेते हैं। ये देखिए मटर रेडी हो गई है। मटर को ठंडा कर लेंगे। जब मटर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो इसे हम एक बाउल में शिफ्ट करेंगे। ये देखिए मटर ठंडी हो गई है। अब इसमें हम मिलाएंगे एक उबला हुआ आलू। आलू को हमने बारीक काट लिया है। पुदीना थोड़ा सा बचा हुआ था तो वन टीस्पून में पुदीने का पेस्ट, वन टीस्पून धनिए का पेस्ट, थोड़ा सा नमक, काला नमक, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर और थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया। इन सारे चीज़ को डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पानी पूरी में भरने के लिए मटर रेडी हो गई है। मसाले वाली मटर हमने तैयार की है। अब हम पूड़ियों को तैयार करेंगे। ये देखिए पूड़ी का डो सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम थोड़ा सा नीट करेंगे और रोल करके इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। इसे हम सेट कर लेंगे और रोलिंग पिन की मदद से हम इसे पतला बेलेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना पतला होना चाहिए। इसे थोड़ा सा हाथ से प्रेस करते हुए पतला बेलिएगा, मोटी नहीं होनी चाहिए। अगर पूड़ियाँ मोटी रहेंगी तो फ्राई होने के बाद वो सॉफ्ट हो जाएंगी और बहुत ज़्यादा पतला भी मत करिएगा, नहीं तो वो पापड़ी बन जाएगी। ये देखिए आप कुकी कटर भी ले सकती हैं या फिर आप किसी भी छोटे साइज़ के ग्लास से भी आप इसे कट कर सकती हैं। ये देखिए मैंने बेला, इसकी आठ पूड़ियाँ हमने तैयार की हैं। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी पतली होनी चाहिए। ये बचे हुए डो को हम फिर से बेलकर पूड़ियाँ तैयार कर लेंगे। ये देखिए ये इतनी पतली होनी चाहिए। ये देखिए अब इसे हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने पैन में तेल लिया है। तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए और उसमें एक एक करके हम पूड़ियों को डालेंगे। देखिए तेल गर्म है इसलिए पूड़ियाँ तुरंत फूलने लग गई हैं। अगर तेल गर्म नहीं होगा तो पूड़ियाँ फूलेंगी नहीं और फिर वो पापड़ी बन जाएंगी। जब एक तरफ से पूड़ियाँ फूल जाएं तो फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे और पूड़ियों को पलट लेंगे। कुछ सेकंड तक इसे पकने देंगे और फिर उसके बाद इसे हम बाहर निकालेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए रेडी हो गया है एक। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखिए इधर से और बैक साइड से भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से सारी पूड़ियों को हम फ्राई करके निकाल लेंगे। पूड़ियाँ फ्राई हो गई हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितनी क्रंची है। वाह, क्या क्रंच है। चलिए पूड़ियों में हम मसाला और पानी भर के रेडी करते हैं। इसे हम बीच में से इस तरह से फोड़ लेंगे, इसमें होल कर लेंगे और इसके अंदर हम भरेंगे मटर। मसाले वाली मटर जो तैयार की है इसको हम भरेंगे और इसमें फिर हम लास्ट में पानी डालेंगे। मेरा तो अभी से देख के मुंह में पानी आ रहा है। पानी पूरी तो सबकी फेवरेट होती है। इसमें हम पानी भर लेंगे। वाओ यमी, मेरा तो मन कर रहा है सारे गोलगप्पे खा जाऊं। तो दोस्तों ये रेडी हो गई है पानी पूरी। अब आप आसान तरीके से घर पे ये पानी पूरी बनाइए, खुद भी खाइए और सबको भी खिलाइए। और दोस्तों मेरा ये वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की रेसिपी, ये गोलगप्पे और पानी पूरी की रेसिपी कैसी लगी।